लेकिन हैरानी होती है कि सात सांसदों में से 306 जो हैं वो अपराधी की श्रेणी में आते हैं, जबकि एक सौ चौरानवे सांसद ऐसे हैं जिन पर महिलाओं के साथ अत्याचार के साथ ही साथ उन पर जो है हत्या के आरोप लगे हैं। शिक्षा व्यवस्था की बात की जाए तो हर एक व्यक्ति वहां से आईएएस, पीसीएस की तैयारी करके एक बड़े पद के अधिकारी पर बनता है।
आपका ये जो डाटा है ये थोड़ा गलत है। वो 90% आज के समय में सत्ताधारी के जितने सांसद, विधायक, पार्षद हैं वो सब क्रिमिनल है। वह सत्ता तब तक नहीं होता है जब तक उस पर कोई दबंग आदमी का अधिकार ना होता है। लेकिन जो हाल हो गया है इस देश का वो बहुत गंभीर है। इस पर मोदी जी को बहुत बड़ा संज्ञान लेना चाहिए।
Bihar के लिए क्या लगता है कि Bihar में छप्पन सांसद जो हैं राज्यसभा के मिलाकर के लोकसभा के, उसमें से इकतालीस सांसदों पर जो है आपराधिक मामले दर्ज हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं News1 India और मैं हूं आपके साथ आस्था तिवारी। हाल ही में अगर बात की जाए तो association for our democratic reform यानी कि एडीआर की रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट ने जो है पूरी तरीके से खल हलबली मचा खलबली मचा दी है, कहना गलत नहीं होगा। अब इसके पीछे की वजह क्या है वो हम आपको बताते हैं। दरअसल अगर बात की जाए तो सत्ता पर काबिज यानी कि जो सांसद हैं वो लगातार जो है आपराधिक श्रेणी में भी आ सकते हैं, वो अपराध के भीतर हो सकते हैं। जहां एक तरफ देश में अपराध मुक्त करने की बात करते हैं, गुंडा राज खत्म करने की बात करते हैं, लेकिन हैरानी होती है कि सात सौ तिरसठ सांसदों में से 306 जो हैं वो अपराधी की श्रेणी में आते हैं, जबकि एक सौ चौरानवे सांसद ऐसे हैं जिन पर महिलाओं के साथ अत्याचार के साथ ही साथ उन पर जो है हत्या के आरोप लगे हैं। अब ऐसे में सबसे बड़ा सवाल, क्या वाकई जो दिशा लेकर के आज के समय जो हर पार्टी ले आगे बढ़ रही है, अग्रसर रहती है हमेशा, क्या ऐसे परिवर्तन आएगा, क्या ऐसे देश का विकास होगा? और सबसे बड़ी बात अगर बात की जाए, यूपी और Bihar एक ऐसे राज्य हैं जहां पर सबसे बड़ा राज्य के बतौर उनको देखा जाता है, लेकिन हैरानी करने वाली बात है कि Bihar में जहां पर वेल एजुकेटेड लोग ज़्यादा रहते हैं, वहां पे शिक्षा व्यवस्था की बात की जाए तो हर एक व्यक्ति वहां से आईएएस, पीसीएस की तैयारी करके एक बड़े पद के अधिकारी पर बनता है, लेकिन वहां पर छप्पन सांसदों में से इकतालीस सांसद जो हैं अपराधी की श्रेणी में आते हैं। आज इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ संपादक संजय जो है हमारे साथ मौजूद है, संपादक सज्जन सिंह जी, उनसे हम चर्चा करेंगे। क्या लगता है सर, लगातार Bihar की स्थिति और सबसे पहले जो राजनीतिक दल आज के समय ये बात कहती है कि वो दिशा बदल करके काम करना चाहती है, परिवर्तन लाना चाहती है, लेकिन हैरानी होती है कि जब सांसद ही घर के भीतर ही जब चोर हो, अपराध हो, तो बाहर कैसे सफाई हो सकती है?
देखिए, इस पे बहुत बड़ा चीज़ है ये, क्योंकि देश ठीक कैसे होगा जब देश का नेता ही चलाने वाले ठीक नहीं है, वही अपराधी है, तो आखिर देश में तो अपराधी फैलेगा ही। आपका ये जो डाटा है ये थोड़ा गलत है। वो 90 परसेंट आज के समय में सत्ताधारी के जितने सांसद, विधायक, पार्षद हैं वो सब क्रिमिनल है। और समाज में इस तरह वह द्वेषता फैलाता है, छोटे गुंडे पालते हैं, जिससे समाज के लोग को रहना मुश्किल हो गया है। अब इस देश में एक मोदी जी तो नहीं सब जगह जाएंगे, वो करेंगे नहीं, तो वो बात है, लेकिन सत्ता के ही इर्द गिर्द सब कुछ घूमता है। वह सत्ता तब तक नहीं होता है जब तक उस पर कोई दबंग आदमी का अधिकार ना होता है। तो वही दबंगई चल रही है। भारत ऐसा देश है जो पूरे दुनिया को बैठ के खिला सकती है, और यहाँ देश में इतनी अराजकता ये नेताओं के द्वारा, आज़ाद आज़ादी से पहले कुछ ठीक था, लेकिन ये लोग तो अंग्रेजों से भी बदतर हो गया है। जो हाल कर दिया है देश का, सत्ता पाने के लिए सब कर रहा है, चाहे वो भाजपा है कि चाहे वो जो पार्टी है। जितने सत्ताधारी दल है वह खत्म है। केवल सत्ता हथियाने के लिए, अपना गुल भजाने के लिए वह सत्ता में है और जनता से कोई मतलब नहीं है। कोई मतलब किसी नेता को जनता से आजकल रह नहीं गया है। केवल वोट का अधिकार उसे पाने का है। जब वोट लेने का वक्त होता है तो वह जाता है उसके यहाँ, दरवाजे खटखटाते हैं और वोट मांगने का एक पोल्यूशन करता है। लेकिन जो हाल हो गया है इस देश का वो बहुत गंभीर है। इस पर मोदी जी को बहुत बड़ा संज्ञान लेना चाहिए। ऐसे सांसद और विधायक को साफ निकालना चाहिए जिसका ऊपर कितना क्रिमिनल का मामला है, कितना मर्डर केस चल रहा है, कितना महिला के वंचित का अधिकार चल रहा है, सारा चीज़ चल रहा है, फिर भी वही सत्ता में बैठा हुआ है। वो कहना जो है ना एक मुलाजिम होगी जो मतलब ये ठीक हो जाएगा, लेकिन बिल्कुल ठीक नहीं होगा। समाज को इसे धोना पड़ेगा, समाज को ही इसे ठीक करना पड़ेगा। कोई सत्ताधारी दल इसे ठीक नहीं कर सकता है और समाज के युवा अब इसको बहुत जल्दी ठीक करेगा।
Bihar के लिए क्या लगता है कि Bihar में छप्पन सांसद जो हैं राज्यसभा के मिलाकर के लोकसभा के, उसमें से इकतालीस सांसदों पर जो है आपराधिक मामले दर्ज हैं। क्या यही वजह है कि आज Bihar में जंगल राज संपूर्ण रूप से खत्म नहीं हो पा रहा, या जंगल राज पैदा होने की वजह भी यहीं से शुरू हुई?
देखिए, Bihar में जंगल राज ये बत्तीस सालों से है। जब से लालू जी ने Bihar का सत्ता संभाला तो वो एक समझिए जो एक गुंडई का राज ही हो गया और माहौल ऐसा बना दिया जो यादव देश का सबसे सीधा जात है लालू जी, यादव नहीं है, वो ठग रहा है सबको, वो गडेरी है, यादव है नहीं वो। और यादव के बच्चे को इस तरह गुमराह किया जो आज Bihar में 90% जेल में यादव ही बंद है, जो बड़ा शोचनीय सवाल है। और Bihar के यादव युवा वर्गों को इस पर खुल के आगे आना चाहिए और इसका पूरा विरोध होना चाहिए, जो अब ये नहीं चलेगा। यदि ये चलेगा तो Bihar बर्बाद हो जाएगा और बर्बादी के कगार पर तो है ही। जो Bihar दशा और दिशा हमेशा देती थी, वहीं से राजनीति का एक सुगमा चलता था, वो Bihar खत्म हो चुका है। ये 32 साल में नीतीश और लालू के चपेट में साफ Bihar गिरते माहौल में आ गया है। उस स्थिति में युवा को संभलना होगा वहाँ और ठीक तरह से, ऐसी तरह से समाज में नेताओं को भगाना होगा इस सबको, जो फिर समाज ठीक <clears throat> सुधरे, नहीं तो समाज नहीं सुधर सकता है।
बिल्कुल।
समाज को समाज के ही युवा और लोग सुधार सकते हैं और सरकार को भी सुधार सकते हैं, दूसरा कोई नहीं सुधार सकता। ये सत्ताधारी दल क्या सुधारेगा समाज को, ये सुधार नहीं सकता।
लेकिन क्या लगता है कि कहा जाता है कि अगर बाहर की बुराई खत्म करनी है तो शुरुआत अपने घर के भीतर से करनी चाहिए। अगर ऐसा कोई सरकार करती है, जो सत्ता पर काबिज सरकार हो या कोई भी करता है, तो क्या तभी परिवर्तन आ सकता है या परिवर्तन के कुछ नयाम बदलने होंगे?
देखिए, ये कहावत चरितार्थ है जो अपने घर में झांक के देखना चाहिए सबको, लेकिन ऐसा करते आप देखते होंगे नहीं किसी राजनीतिक दल में।
हाँ।
कोई किसी को कुछ कहता नहीं है, चाहे वो भाजपा हो कि चाहे वो कांग्रेस हो, सब का सब जनता को केवल ठगने का काम कर रही है।
हाँ।
अंग्रेजों से भी बदतर हालत बना दिया है इन लोगों ने। अब उसका सीख बहुत जल्दी मिलेगा। 24 तक देखिए, 25 में तो ये निर्णय हो जाएगा जो आखिर सरकार किधर जा रही है, आखिर देश के युवा क्या करेगा। अब इस देश में सभी सरकार को तय करना पड़ेगा जो युवा को रोजगार चाहिए तो चाहिए, चाहे वो राज्य सरकार हो और चाहे वो भारत सरकार हो, इसे व्यवस्था करना होगा, और नहीं तो साफ अपना झोली लेके भागना पड़ेगा इस भारत से।
बिल्कुल, व्यवस्था की आपने बात करी, आज के समय हर एक नए नए नियम लाए जा रहे हैं, कभी यूनिफॉर्म सिविल कोड पर चर्चा हो रही है, कभी जनसंख्या नियंत्रण पर चर्चा हो रही है। क्या नहीं लगता है कि ऐसा भी कानून आना चाहिए जो व्यक्ति अपराधी की श्रेणी में देखा जाएगा वो राजनीतिक दल को नहीं ज्वाइन करेगा?
ये जितना कानून ला रहा है ना सब, एक राजनीतिक ये षड्यंत्र है, जनता को गुमराह करने का एक बहुत बड़ा जो है ना षड्यंत्र है। इसके तहत जनता गुमराह होती है उस पे, और वो कानून से कुछ नहीं होता है। आजकल आप देखते हैं जो जज क्या कर रहे हैं, वे इजलास में बैठे रहते हैं, जब तक कोई देने वाला नहीं आता तब तक जाता नहीं है वो। यही है जज का माहौल, यही है मीडिया का माहौल, सब सब दल्ले बैठे रहते हैं।
इस देश का मीडिया जिसे चौथा स्तंभ कहा गया, वह अपने आप में खत्म हो चुका है। आप देखेंगे तो सभी पार्टी के पास, सभी पार्टी के कार्यालय में मीडियाओं का इतना जमात रखना लगा रहता है जो वह घिनौना सा लगता है। इसलिए चूंकि आप मीडिया हो भाई, आप समाज को देखो, ये सरकार को क्या करोगे देख के, उसके गुण दोष को देखो, उसके जो रास्ते पे ये किया है तो उसको निकालो आप। आपका काम नहीं है वहाँ बैठ के अपना दलाली करना, आपका काम है समाज को जगाना। वो को, कोई नहीं कर रहा है। वो कोई संविधान की ताकत मीडिया जनता को नहीं बता रही है, केवल जनता को गुमराह करने के लिए नेताओं का परोसा बल बोल जो है ना, वह बांट रहा है, यही कर रहा है मीडिया, जिसके चलते आज तक देश गुमराह हो रहा है।
तो आपके हिसाब से राजनीतिक दल में जो आपराधिक सांसद हैं उनको बढ़ावा मीडिया दे रही है?
मीडिया तो दे ही रही है ना, मीडिया तो अपना उससे भी कर रही है ना हिसाब किताब, और उस दल के नेता तो पूर्ण रूप से दे रहा है। और राजनीति क्या रह गया है, कुछ राजनीति है इस देश में।
ठीक है, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि एक समय था जब चुनाव होता था, चुनाव का वक्त आता था तो बड़े-बड़े माफियाओं को टिकट दिए जाते थे, एक दौर वो भी था। अब आज एक दौर ये है कि लोग जो हैं, जो नेता चुन के लाए गए हैं, वही अपराध अंदर भीतर कर रहे हैं, तो बदलाव कहाँ हो रहा है?
नेता, आप विधायक और सांसद की बात छोड़ दीजिए, आप सीधा सीधी पंचायत पे चलिए। जिस पंचायत का एक मुखिया होता है जो चुना जाता है, वह सिर्फ एक साल में, चूंकि इतना फंड आता है वहाँ काम कुछ नहीं होता है, चूंकि वह वोट दे के चुना हुआ है, इस प्राधिकरण को बदलना पड़ेगा। पंचायत चुनाव इस देश में निर्विरोध कराना होगा, तभी यह देश का बहुत बड़ा सुधार होगा।
तो देखिए, हमारे साथ सज्जन जी मौजूद थे जिन्होंने बताया कि किस तरीके से बदलाव आ सकता है। जो अगर आंकड़ों की बात की जाए तो जो आंकड़े आए हैं, अगर आंकड़ों में कमी लानी है तो कुछ चीज़ें हैं जो परिवर्तन की राह पर चलना होगा, अन्यथा आने वाला समय जो है संपूर्ण रूप से अपराध की ओर चलता चला जाएगा और कोई भी उसको रोक नहीं पाएगा, तोड़ नहीं पाएगा। फिलहाल तब तक के लिए आप बने रहे News1 India पर। कैमरा पर्सन राज के साथ आस्था तिवारी।